Hello everyone, welcome back to sscmathon. Trigonometry का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये कब आया था? ये आया था SSC CGL tier 1 2013 में आया था। क्वेश्चन में इसमें जान उतना नहीं है, लेकिन क्या होता है, ये क्वेश्चन देखते ही सारे के सारे इसमें पागल हो जाता है। कैसे पागल हो जाता है देखो ध्यान से सुनना। The value of 152 into sine 30 degree plus 2 cos square 45 degree plus 3 sine 30 degree plus 4 cos square 45 degree plus 17 30 degree plus 18 cos square 45 degree. ध्यान से सुनना किस तरीके से हो रहा है। सो साइन के आगे देखो 1 है, कॉस के आगे 2 है, उसके बाद साइन के आगे देखो 3 है, उसके बाद कॉस के आगे 4 है, उसके बाद साइन, साइन के आगे 5 है, उसके बाद कॉस के आगे कितना हो जाएगा। ये एक एपी सीरीज में आ रहा है, देख ध्यान से सुनना, ये एक एपी सीरीज में आएगा, आपको दिखेगा किस तरीके से एपी सीरीज आप क्या दे रहे हो। देखो sine 30 degree 152 into sine 30 degree के वैल्यू क्या है, साइन 30 के वैल्यू है आपके, आ, 30 डिग्री के वैल्यू हाफ, तो हाफ लिख लिए, plus two into cos forty five degree के वैल्यू वन अपॉन रूट टू होता है, तो सर वन अपॉन रूट टू का होल स्क्वायर बराबर वन अपॉन टू लिख सकते हो, लिख सकते हैं, plus three into sine thirty degree के वैल्यू कितना आया, फिर से हाफ आया, अच्छा हाफ होगा, वन बाई रूट टू नहीं हाफ हुआ। फिर कॉस 45 डिग्री के वैल्यू सर वही कॉस स्क्वायर दिया हुआ है तो वन अपॉन टू करो, प्लस फाइव इंटू, एक बार फिर से लिख देता हूँ sine thirty degree plus dot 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 dot, ये चलता रह रहा है, और 17 इंटू साइन 30 डिग्री के value one upon root two, one upon two plus eighteen into cos 45 degree के वैल्यू 18 इंटू वन अपॉन टू। देखो ध्यान से देखना, वन अपॉन टू सभी का फैक्टर है, ठीक है, ध्यान से देखो वन अपॉन टू कॉमन ले लिए तो वन फिफ्टी टू अपॉन टू आ गया। उसके बाद देखो one plus two plus three plus four plus ऐसा करते करते हम लोग 18 तक चल रहा है। तो ये एक एन सीरीज का सम है, ये एक एपी है, n into n plus one upon two होता है, ये एन सीरीज का सम। तो सर यहाँ से क्या लिख सकते हो, हम लोग लिख सकते हो 152। आप बताओगे कि हम ये किस तरीके से कर सकते हैं, देखो ध्यान से 152 अपॉन टू करेंगे तो दो सात चौदह, दो छः बारह, सेवेंटी सिक्स इंटू इसके साथ कितना आता है n into n plus one, n कितना है 18 डिजिट है, इंटू एन प्लस वन मतलब उन्नीस अपॉन दो, तो दो से दो नौ अठारह, तो एक काम करो गुना कर लेते हैं, तो 76 से हम लोग 19 का गुना करते हैं, तो 19 का गुना के बराबर क्या होता है 20 माइनस वन, तो 20 गुना करेंगे तो 0, छः दूना बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, सात दूना चौदह, एकम पंद्रह, one five to zero minus seventy six कर लेते हैं, तो ये कितना आ गया छः चौके दस, सात एकम आठ, आठ चार बारह और एक आ गया चार, तो वन फोर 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 आ रहा है, उसके साथ फिर से 9 से गुना करेंगे, तो 9 से गुना करना है तो 9 से गुना कर लो, नौ चौके छत्तीस का छः, कैरी फॉरवर्ड तीन, नौ चौके छत्तीस तीन कितना होता है थर्टी नाइन, कैरी फॉरवर्ड तीन, नौ चौके छत्तीस तीन थर्टी नाइन, कैरी फॉरवर्ड तीन, नौ एकम नौ, दस ग्यारह बारह, तो 12996 आ जा रहा है आपका। ये एक नॉर्मल फंड है। अब बताओ एक चीज़ क्या बताएंगे, ये 12996 is a rational number but not an integer. ये देखो पहले से देखो, an integer but not a perfect square, ये स्क्वायर होगा perfect square, a rational number but not a integer, a perfect square of an integer, irrational number. अब बताओ कौन सा हो जाएगा, पहले तो दिख रहा है कि ये एक इंटीजर है, ठीक है, रैशनल इरेशनल नंबर पी बटा क्यू के आकार में आप लिख सकते हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है, बोला जा रहा है rational number but not an integer, ये तो इंटीजर है। कौन सा आया था हमारे पास? आया था वन टू नाइन नाइन सिक्स आया। तो ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं चेक कैसे करोगे? तो परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं चेक करने का तरीका होता है, या तो आप नॉर्मली रूट कर लो, हमें अगर नहीं पता है तो नॉर्मल रूट कर लेते हैं। तो ये वन ज़र आ गया वन और टू नाइन नीचे करता है तो एक का दुगना दो और तीन तिया नौ होता है तो तेईस आ गया, तो वन थ्री आ गया, ठीक है, लिख सकते हो। अच्छा तीन तिया नौ, तीन दुना छः नहीं होगा, एक एक आएगा, एक आएगा, इक्कीस का एक आएगा, तो एक आया तो इक्कीस आया, तो यहाँ पे एट नाइन सिक्स आता है, ग्यारह दुना बाईस होता है, तो इसके साथ क्या गुना करोगे, चार चौके सोलह, चार दूना आठ एकम नौ, चार दूना आठ, तो चार से गुना कर लो तो एक सौ चौदह, तो एक सौ चौदह का स्क्वायर आ जाता है, परफेक्ट स्क्वायर है ये। तो एक perfect square and an integer of an integer. तो ये क्वेश्चन छोटा था फिर भी घमासान क्वेश्चन था, ताकि आपको फंसा दिया जाए, इतना अच्छा क्वेश्चन था। ठीक है sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.